सिरम इंस्टिटीट वाफ इंडिया में आज जो फायर लगा था उसमें अभी तो 100% वहाँ का फायर की पूजिशन अंडर कंट्रोल है लेकिन एक दुरगटना निशित सुरुप से घटी है इस फायर में आज 5 लोगों की जाने गई है अभी यहां से उन लोगों की बाडिज लेके गये है लेकिन एक बात का जिक्र जो घायता क्या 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 कौश्ल का का जहां चल रहा है स्टोरेज कहा है यह वही बिल्डिंग है क्या तो यह बात भी क्लियर है कि यहाँ पे कुछ भी कोवी शिल्का स्टोरेज नहीं था यहाँ पे कोवी शिल्का मैनुफेक्टिरिंग भी नहीं था यह अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग थी जहाँ पे काम चल रहा था और आज जो लोग गए है जो यहाँ पे जिनकी डेथ हुई है शायद इसी बिल्डिंग में काम जो चल रहा था वहाँ के वरकर है ऐसा शायद प्राथमिक जो अनुमान लगाया गया है उसे यह लग रहा है आगे की जो जानकरी है वह हमें जल्दी मिल सकती है इस बिल्डिंग के आखरी मंजिल पे पूरा जो फ्लोर था वो पूरा जलकर खाक हुआ था और जब यह सब फाइर कंट्रोल में आई थी हमादे फाइर बिगेट के चीफ आफिसर रनपीसे साब ने मुझे कॉल किया कि इस लास फ्लोर पे अभी हमें पांच यहां पे बॉडिस मिली है जो जलकर राक हो गई है और मज़े लगता है कि वो सब बाकी फाइर का कंट्रोल हो चुका लेकिन यह अंतिम जब सब काम कतम हुआ लोग जाने लगे थे उसी समय यह खुला सा हुआ उसी समय यह जानकर ही भाइक है और यह सामने है यहां पे पहले तो अशंका थी चार लोग अंदर फसे हुए इन चार लोगों को तुरन्त हमादे लोगों ने फाइर बिकेड के हमादे सबी टीम यहां पे काम किया उन्होंने जल्दी से जल्दी उनको बाहर निकाला वह लोग अभी अच्छे है उनको कोई भी यहां पे चोट नहीं पहुंची है लेकिन आखिर में जो आखरी मंजिल था आखरी फ्लोर था वहां पे पूरा फ्लोर जला है तो उसमें पांच लोग यहां पे उनकी डेत हो गई है ऐसे आखरी समय में सामने आया झाल